जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है अध्याय बारा भक्तियोग श्लोक पंद्रा यस्मात न वुद्विजते लोकाहा लोकात न वुद्विजते चा यहा हर्शा मर्शा भयोद्वे गई ही मुक्तो यस्चा में प्रियाहा वुम् श्रीकृष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को भक्तियोग सिखा रहे हैं परमात्मा कह रहे हैं अर्जुन एक भक्त जो किसी भी जिवित प्राणी को डर नहीं देता एक भक्त जो अपने कार्यो या अपने सब्दों से किसी को परिशान नहीं करता एक भक्त जो इस भावना से निर्भय है कि मैं किसी को भी नुकसान नहीं पहुचाता इसलिए कोई भी मेरा आहित नहीं करेगा एक भक्त जो सुख और दुख में सामान है वह भक्त जो भए और चिंता से मुक्त है और जो किसी को खुशी, किसी को क्रोध, किसी को भए, किसी को चिंता नहीं देता है ऐसा भक्त मुझे प्रिये है इस प्रकार स्री कृष्ण परमात्मा या स्पस्ट कर रहे हैं कि जो लोग फल की इच्छा किये बिना कर्म करते वे इन गुणों को धारन करते हैं वे उन्हें बहुत प्रिये हैं आएए हम स्री कृष्ण परमात्मा के सिच्छाओं पर ध्यान करें और आईए फ़ल की इच्छा किये बिना अपने कर्म करते रहें आईए एक एक करके इन सभी गुणों को अपने अंदर लाने का प्रयाश करें आईए हम श्रीकृष्ण परमात्मा के प्रिये बनने का प्रयाश करें श्र्कृष्ण परमात्मा या श्र्यमन नारायन के प्रती समर्मन करके अपने जीवन को सार्थक बनाने का प्रयत्न करते हुए आईए हम श्र्कृष्ण परमात्मा के शबदों को श्लोक के रूप में दोराएं इस्मान नो द्विजते लोकाहा लोकान नो द्विजते चयाहा हर्शा मर्श भयोद्वे गई ही मुक्तो यस सच में प्रियाहा श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में आठ कार्य करने के लिए दिया गया है श्रीकृष्ण कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भगतों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिशेवचनम्तव जिसका अर्थ है कृष्ण मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीकृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आए परमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ करमों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो परमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याएं हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इन्हें अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीकृष्ण को अपना वचन देते हुए आईए हम सभी श्रीकृष्ण के सुंदर चहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद का अनुभव करें यह है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूंगा हमारा दूसरा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने सलाह दी मैं हमेशा आपका भक्त रहूंगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूंगा हमारा चोथा वचन हे श्रीमन नारायन, जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पांच हुआ वाचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके शब्द मामे कम सरणम रज़ याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन, मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन, आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा की है और आशिरवात दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन, आपने सारी मानवता को गीता प्रदान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भगतों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अप परिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये है प्रती दिन स्रीमन नारायन को यह वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पूजा है आईए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वम श्री कृष्णार प्रणनस्तू जै श्रीमन नारायन यस्मात नवुद्विजते लोकाह लोकात नवुद्विजते चा यहा हर्षा मर्षा भयोद्वे गई ही मुक्तो यस्चा मेप्रियाहा वूम् यस्मान नो द्विजते लोकाह लोकान नो द्विजते चायहा हर्षा मर्षा भयोद्वे गई ही मुक्तो यस्चा मेप्रियाहा जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोद्व हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आईये प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायन स्थरम का पार्ण करें नारायन स्थरम प्राप्त करने के लिए नारायन स्थरम वेब साइट पर जाएं जो की है www.narayanastram.org और registration में अपना नाम और email प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई email पर आपको नारायन स्त्रम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णू नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायन स्त्रम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भक्तों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायन स्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्नु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन